आज हम लोग बहुत ही कमाल की चीज़ करने वाले हैं और अगर हम किसी भी एप्लीकेशन को बनाते हैं तो उसमें लॉगिन, लॉगआउट ये सारी चीज़ें ज़रूर होती है। तो अगर हम यहाँ पे एक django एप्लीकेशन को बनाएं तो उसमें भी एक एडमिन होगा, एक एडमिन लॉगिन तो होगा ही होगा। मतलब ये एक आजकल एक मस्ट फीचर हो गया जो डायनेमिक डेटा जो आ रहा है क्लाइंट से आ रहा है उसको देखने के लिए, एंड एडमिन का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है हमारे एप्लीकेशन को मैनेज करने के लिए। तो हमने यहाँ पे एक django एप्लीकेशन बनाया एंड इसके एडमिन को अगर एक्सेस करें तो हम स्लैश एडमिन, जैसे ही हम स्लैश एडमिन फायर करेंगे तो हमारा django एडमिनिस्ट्रेशन का जो डिफ़ॉल्ट लॉगिन पेज है वो आ जाएगा। यहाँ से हम django में django, django के एडमिन को लॉगिन करा सकते हैं, सिंपल सी बोले तो। अगर हम यहाँ पे लॉगिन करें सो मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये रहा बेसिकली django एप्लीकेशन। अब django ये लॉगिन का जो फीचर है वो बाय डिफ़ॉल्ट प्रोवाइड करता है, मतलब और पूरा पूरा एडमिन का फीचर बाय डिफ़ॉल्ट प्रोवाइड करता है। पर आज हम लोग देखेंगे कि हम कैसे फेक, इसका फेक लॉगिन बना, बना सकते हैं। क्योंकि होगा क्या भाई, जब हम इसको डिप्लॉय करेंगे अपने सर्वर पे तो अगर किसी को पता चल जाएगा, ऑब्वियस ही बात है कि ये django का एप्लीकेशन है तो वो भी स्लैश एडमिन फायर अप कर देगा भाई, and password brute force attack कर सकता है, पासवर्ड के कॉम्बिनेशन को ट्राई कर सकता है, या आपका ही कोई करीबी जिसको यूज़र ने पासवर्ड पता है वो लॉगिन कर सकता है। तो हम लोग फेक पेज बना देंगे एंड जितने लॉगिन अटेम्प्ट्स आएंगे उनको हम लोग वहाँ पे एडमिन पैनल में देख भी सकते हैं। तो ये चीज़ कैसे करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत कमाल की चीज़ है, ट्रस्ट मी। तो चलिए हम लोग इंप्लीमेंट करते हैं। सबसे पहले हम इसका जो एक्चुअल लॉगिन पेज है उस लॉगिन पेज का यूआरएल बदल देंगे। जैसे हम यहाँ पे आएंगे एंड अगर हम इस सब चीज़ को बंद करें एंड यहाँ पे हम अपने मेन ऐप में आए, ये U R Ls dot P Y, तो आप देखोगे यहाँ पे एडमिन स्लैश पे ये वाला बेसिकली हमारा यूआरएल चल रहा है, ऐसा बोलें। जैसे हम slash admin slash fire up करते हैं तो हम यहाँ पे आ, कुछ रख दीजिए सिक्योर लॉगिन, सिक्योर लॉगिन या actual login, actual dash login कर देंगे। तो जब एक्चुअल लॉगिन फायर अप करोगे तब एक्चुअल लॉगिन वाला पेज आएगा जो रियल होगा। आप देखिए मैं रिफ्रेश करता हूँ, अभी हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो हमारा पेज नहीं मिलेगा, नॉट फाउंड आ रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने जो एक्चुअल लॉगिन का यूआरएल है उसको बदल दिया। अगर हम एक्सेस करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे अब actual dash login fire up करेंगे एक्चुअल पेज पाने के लिए, एंड हम यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। अब ये यूआरएल हमें ही पता है, लेकिन फेक पेज इसका कैसे बनाएंगे, उसको बनाने के लिए हमारे पास एक पैकेज है, that is honeypot, admin honeypot, django admin honeypot. ये बहुत मतलब मैंने यूज़ किया, कमाल का फीचर है, इसको आप सब लोग यूज़ करिए। अगर आप अपने एडमिन वाले सेक्शन को बहुत ही मतलब कह सकते हो कि अच्छा सिक्योर बनाना है तो, तो बस इसको हमें इंस्टॉल करना है, pip install django admin honeypot. इससे क्या होगा अभी मैं आपको दिखाऊंगा, एक पेज पेज रेडी, पेज रेडी हो जाएगा।
पुराने वाले यूआरएल पे। जब कोई लॉगिन करेगा तो वहाँ से अटेम्प्ट्स होगा, एक्चुअल लॉगिन नहीं होगा बट अटेम्प्ट्स लॉगिन हमें दिखा देगा। मैं दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले हम इसको कॉपी कर लेते हैं एंड हम लोग चलते हैं अपने यहाँ पे, जो भी हमारा एप्लीकेशन चल रहा है उसको हम लोग कंट्रोल सी से बंद कर लेते हैं, क्लियर कर लेंगे एंड हम इसको पेस्ट कर देंगे, एंटर कर देंगे, तो हमारा हनी पॉट इंस्टॉल हो जाएगा। फिर हमें क्या करना है, माइग्रेट करना होगा, तो हम Python manage dot P Y migrate कर देंगे, जिससे डेटाबेस में कुछ माइग्रेशंस वगैरह हो तो माइग्रेट हो जाए। अच्छा, एक चीज़ हमें और करना होगा, हमें इस हनी पॉट को अपने पहले सेटिंग्स यहाँ पे, ऑब्वियसली बात हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अपने ट्यूटोरियल में कि जब भी कोई ऐप इंस्टॉल करते हैं तो हमें इंस्टॉल्ड ऐप में यहाँ पे डालना होता है, तो हमें हनी पॉट भी यहाँ पे हमें इंस्टॉल्ड ऐप में डालना होगा। देखिए एडमिन हनी पॉट, ये चीज़, तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं, कॉपी करेंगे एंड आएंगे एंड यहाँ पे हम कॉमा लगाएंगे एंड then admin honeypot को ऐड कर देंगे। उसके बाद हम माइग्रेट करेंगे, तो हम पाइथन यहाँ पे लिखेंगे Python manage dot P Y and simple migrate कर दीजिए। आप माइग्रेट कर लीजिए, मैं एक्चुअली माइग्रेट कर चुका हूँ, ठीक है। तो जब आप माइग्रेट माइग्रेट करोगे तो हनी पॉट से रिलेटेड जितने भी डेटाबेस ऑपरेशंस होंगे वो अपने आप से हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद हमें यूआरएल में भी कुछ ऐड करना होगा, तो हम हनी पॉट के यहाँ पे आएंगे तो आप देखो यूआरएल में यहाँ एक यूआरएल डालना है, इंक्लूड अपना जो एडमिन वाला यूआरएल है सबसे पहले, देन इंक्लूड करना है admin honeypot dot U R L. इसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं, इस यूआरएल को यहाँ से लेके यहाँ तक का कॉपी कर लेते हैं एंड देन हम लोग आ जाते हैं और एक्चुअल लॉगिन के ऊपर यहाँ पे पाथ के अंदर पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। बस थोड़ा सा सही कर लेते हैं हम लोग, यहाँ पे इसको कर देते हैं सिंगल कोट्स में, तो ये हमारा एक यूआरएल है। And then include include include, अच्छा इंक्लूड हमें करना नहीं क्योंकि already we are using path, तो हमें इंक्लूड नहीं करना है बस, आई थिंक ठीक है। हाँ ओके ओके ओके, इंक्लूड कर लेते हैं, इंक्लूड करना पड़ेगा, इंक्लूड फंक्शंस लगाते हैं एंड इंक्लूड के अंदर, ठीक है, बस ठीक है, इंक्लूड करना पड़ेगा। सो, ठीक है, सो अब हम एडमिन फायर अप करेंगे तो हमारा एडमिन का हनी पॉट डॉट यू आर एल चलेगा एंड नेम स्पेस हमारा एडमिन हनी पॉट है, इसको सेव कर देंगे। एंड अभी भी यू आर एल में कुछ मिस्टेक हो रही है आई थिंक. ओके, हम लोग ने एक ब्रेस एक पैरेंथेसिस मिस कर दिया था। अब हम अपने प्रोजेक्ट को रन करते हैं, Python manage dot P Y run server and perfect चल रहा है। अब हम लोग आते हैं, देखते हैं अपना यहाँ पे लॉगिन करते हैं अगेन, मतलब सिंपली हम एक्चुअल लॉगिन के बजाय अब सिंपली लॉगिन पे चलते हैं और आप देखोगे यहाँ पे एक एग्जैक्ट वैसे ही यहाँ पे पैनल दिख रहा है django admin का, django django एडमिनिस्ट्रेशन का। अगर हम यहाँ एक्चुअल लॉगिन करते हैं एक्चुअल लॉगिन करते हैं तब भी हमें एक्चुअल फॉर्म दिखेगा, बट दोनों में अंतर है कि इस फॉर्म से हम लोग लॉगिन कर सकते हैं, ये एक्चुअल फॉर्म है। अगर मैं यहाँ से लॉगिन करें तो इस फॉर्म से हम लोग लॉगिन कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारे पास एक ऐप आ चुका है एडमिन हनीपॉट, एंड यहाँ पे लॉगिन अटेम्प्ट्स नाम का एक और मॉडल आ चुका है। एंड अगर हम नॉर्मल एडमिन से लॉगिन करते हैं सो यहाँ पे जो दिखेगा यहाँ से आप लॉगिन नहीं कर पाओगे। यहाँ से अगर कोई ट्राई भी करता है, सपोज हम एक्चुअल यूज़र नेम पासवर्ड डाल के ट्राई कर रहे हैं एंड लॉगिन नहीं होगा यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे बार बार आएगा, यही चीज़ आता रहेगा, यही चीज़ आता रहेगा। बट एक्चुअली क्या हुआ कि हमारा जो, जैसे हमने एक अटेम्प्ट मारा तो एक अटेम्प्ट मारा तो अगर हम एक्चुअल एडमिन से चलते हैं, यहाँ पे हम लोग एक्चुअल एडमिन से अगर चलें, sorry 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 slash actual login से चलें एंड एक्चुअल लॉगिन से करें तो जो अटेम्प्ट हमने वहाँ से किया था वो अटेम्प्ट यहाँ पे सिंपल आ चुका है। देखिए लॉगिन अटेम्प्ट्स में जाएंगे तो आप देखोगे यहाँ पे अटेम्प्ट आ चुका है कि मैंने अटेम्प्ट यूज़र नेम यहाँ पे कर रखा है एंड कब किया अटेम्प्ट, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ चुकी हैं। इतना मतलब कह सकते हो कि बढ़िया चीज़ है। फिर से कोई अटेम्प्ट मारेगा यहाँ से, सपोज इस बार मैंने मारा ऐसा ही टेस्ट एंड टेस्ट, जो भी मतलब मारना है मारा एंड uh, बस एक सेकेंड ज़रा हम लोग लॉगिन मार देते हैं तो ठीक है। एंड हम लोग फिर से सो आप देखोगे दोबारा से एंड अगेन हम फिर से यहाँ पे आएंगे, सो आप देखोगे लॉगिन अटेम्प्ट्स में दोबारा से भी दूसरा जितनी बार अटेम्प्ट होगा फेक पेज से वो यहाँ सारा आपके एक्चुअल एडमिन पे आता रहेगा। सो इतना बढ़िया चीज़ है, मतलब कह सकते हैं यहाँ पे आप इसको शॉर्ट कर फिल्टर भी कर सकते हो। तो ये हमको django admin हनीपॉट जो पैकेज है वो पैकेज हमें मतलब बहुत बढ़िया काम करेगा आपके सिक्योरिटी पर्पज से। तो अब ये जो फेक पेज है इससे कोई लॉगिन नहीं कर पाएगा, लेकिन जितने भी अटेम्प्ट्स होंगे वो आपके एक्चुअल लॉगिन पे आते रहेंगे जो हम लोगों ने यहाँ पे एक्चुअल लॉगिन पे रखा है। आप एक्चुअल लॉगिन का यूआरएल भी बदल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो ये एक सिक्योरिटी का काम करेगा, आपको अपने प्रोजेक्ट में लगाना चाहिए। बट इसका एक दिक्कत है यार, मैं दिखाता हूँ। इसका एक दिक्कत है, अभी नए वर्जन पाइथन के नए वर्जन से, django के नए वर्जन से आ गया। अभी जो django का लेटेस्ट वर्जन चल रहा है मैं आपको दिखाता हूँ, django लेटेस्ट फोर चल रहा है, django लेटेस्ट वर्जन्स, ठीक है। तो django latest version, okay, so आप देखोगे 4.0.5 ये लेटेस्ट है बेसिकली वर्जन है एंड अल्फ़ा वगैरह है, बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हो यहाँ पे जो वर्जन है आप इन्होंने बता भी रखा है। तो 2022 में बेसिकली फोर एल टी एस 4.0 वाला वर्जन आ चुका है। बट uh, ये जो हनी पॉट है यार ये फोर वाले के साथ नहीं चल रहा है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, मतलब uh, कुछ जो बैकवर्ड कंपेटेबिलिटी इशूज़ हैं वो आ रहे हैं, बट 3.2 के साथ परफेक्टली चल रहा है, मतलब इस वाले वर्जन के साथ परफेक्टली चलेगा। एंड मैंने जो काम कर रखा है हमारे प्रोजेक्ट्स में वो पुराने वाले 3.2 वाले वर्जन पे कर रखा है तो चल रहा है। और यहाँ पे भी हमारे पास 3.2 वाला वर्जन मैं आपको दिखाता हूँ सारी चीज़, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोग चलते हैं एंड यहाँ पे हम टाइप करते हैं Django dash admin admin dash dash version. तो हमारे पास देखोगे 3.2.13 वाला वर्जन, बट अभी मैं django अपडेट करने जा रहा हूँ, मतलब हम कहेंगे पिप इंस्टॉल एंड django से टाइप कर देंगे तो हमारा लेटेस्ट वाला वर्जन आ जाएगा django.
एंड आप देखोगे लेटेस्ट वाला वर्जन आ चुका है। I think I think I think ठीक है। सो एक बार फिर से django admin देखते हैं। नहीं, अभी पुराना वर्जन है तो हम लोग वर्जन स्पेसिफाई कर देंगे। ओके, सो हम लोग यहाँ पे आते हैं, pip install django double equals to four dot star लगा देंगे। सो, हमारा फोर वाला वर्जन देखो फोर पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फाइव वाला इंस्टॉल हो जाएगा सक्सेसफुली। अभी तो हमारा अनइंस्टॉल हुआ बट थोड़ा सा टाइम लगेगा और इंस्टॉल हो जाएगा। फिर हम इस पर भी हनी पॉट चला के देखेंगे, देखेंगे चल रहा है कि नहीं चल रहा है। सो, मैं फिर से माइग्रेट करूँगा Python manage dot P Y migrate. So आप देखोगे जैसे मैंने माइग्रेट किया यहाँ पे एरर आ चुकी है, cannot import U G U get text lazy. अब इसके बारे में मैंने रिसर्च किया तो बहुत सारे साइट पे लिखा, even official documentation Stack Overflow पे मिला कि ये वाली चीज़ें हैं वो डिप्रिकेट हो चुकी हैं, तो पाइथन नए वाले वर्जन से हटा दी गई हैं। तो ऑब्वियसली बात जो हमारी हनी पॉट है वो इस पर डिपेंड कर रहा है, तो इसीलिए ये चेंजेस मतलब ये ब्रेक हो रहा है, ये चीज़ ब्रेक हो रहा है, बट 3.2 के साथ चल जाएगा। अब इसका सोल्यूशन होगा, अगर आपको सोल्यूशन पता तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, या फिर हम लोग कोई सोल्यूशन ढूंढेंगे, कुछ ना कुछ तो इसका सोल्यूशन होगा। बट हाँ एक्चुअली ये नहीं चल रहा है, ठीक है, मतलब ये चीज़ नहीं हो रही, आप देख सकते हो यहाँ पे आपके सामने मैंने करके दिखाया तो लेटेस्ट। बट अगर हम थ्री पॉइंट फिर से हम चलते हैं pip pip install django double equal to three point star, that means हम django का थर्ड वाला वर्जन इंस्टॉल कर रहे हैं जो कि three point two point one three आ गया है। सो अनइंस्टॉल हो गया, फोर पॉइंट जीरो वाला वर्जन अनइंस्टॉल हो गया। अब हम लोग थ्री पॉइंट टू पे अगर यही खिलाएंगे तो चलेगा। अब मेरे जितने प्रोजेक्ट्स थे वो अभी थ्री पॉइंट टू पे हैं तो हम इसको यूज़ कर पा रहे हैं। बट यार अगर हम नए वर्जन पे जाते हैं तो ऐसा क्यों कर, ऐसा मतलब क्या चीज़ है यार, मतलब बैकवर्ड कंपेटेबिलिटी रहनी चाहिए थी ना। अगर फोर थ्री पे यूज़ कर रहे थे तो फोर पे यूज़ करना, यूज़ मतलब कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से बैकवर्ड कंपेटेबिलिटी django को दे, देनी चाहिए थी। अब हम फिर से माइग्रेट करेंगे और अभी देखिएगा माइग्रेशन हो जाएगा, ठीक है। सो अब ऑलरेडी माइग्रेटेड है तो माइग्रेट हो चुका है। अगर हम रन कर रहे हैं Python manage dot P Y run server तो हमारा सर्वर रन होगा, कोई इशू नहीं होगा। आप देखो सर्वर रन करेगा तो यहाँ पे no migration to apply, that means हमारा सही 3.2 पे परफेक्ट चलेगा। बट 4 पे कुछ चेंज, मतलब कुछ चेंजेस जो किए गए हैं उनकी वजह से हमारा पैकेज ब्रेक हो रहा है और मॉड्यूल नॉट फाउंड आ रहा है। तो इसके लिए या तो हमें अलग से पैकेज इंस्टॉल करें, या कौन सा पैकेज इंस्टॉल करें, या हम हनीपॉट के कुछ फाइल्स में जाके चेंज करें, कुछ ना कुछ करके तो जुगाड़ तो निकल आएगा। बट फिर भी चेंजेस गलत मतलब सपोर्ट नहीं कर रहे हैं लेटेस्ट वर्जन में। सो अगर आप 3.2 पे हो तो बढ़िया यूज़ करिए, बट 4 पे हो तो इसका कुछ सोल्यूशन निकालिए और कमेंट सेक्शन में भी बताइए। मैं मिलता हूँ ऐसे ही नेक्स्ट इंटरेस्टिंग में, तब के लिए जय हिंद जय भारत, बाय बाय। और हाँ, अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye bye.